आज हम लोग चैप्टर थ्री सिक्स क्लास का पढ़ने जा रहे हैं प्लेइंग विथ नंबर्स। आप लोग ध्यान से पढ़ेंगे, बहुत इंटरेस्टिंग चैप्टर है। चैप्टर थ्री पढ़ने जा रहे हैं Class 6 का मैथ्स। सबसे पहले हम लोग फैक्टर्स के बारे में समझेंगे कि फैक्टर क्या होता है। फैक्टर एंड मल्टीपल के बारे में सबसे पहला टॉपिक है फैक्टर। देखिए, a factor of a number is exact divisor of that number. Factor किसी भी नंबर का एग्जैक्ट डिवाइजर होता है, मतलब हम किसी नंबर के फैक्टर से उस नंबर में डिवाइड करते हैं तो पूरी तरह से कट जाएगा। जैसे मान के चलिए यहाँ फोर है, हमको फोर का फैक्टर निकालना है कि फोर का कौन कौन सा फैक्टर होता है। मतलब आपसे पूछा जा रहा है कि which number is is divided of four, मतलब कौन सा नंबर फोर को डिवाइड कर सकता है। तो वन कर सकता है, टू कर सकता है, फोर कर सकता है। यहाँ देखिए फोर में वन से डिवाइड करेंगे पूरी तरह से कट जाएगा, रिमाइंडर जीरो आएगा। फोर में टू से भी करेंगे तो पूरी तरह से मतलब विभाजित हो जाएगा, डिविजिबल है। और यहाँ फोर भी है। तो कहने का मतलब ये है कि फोर का फैक्टर कौन कौन सा है, वन है, टू है और फोर है। इसमें थ्री क्यों नहीं है, क्योंकि थ्री का टेबल पढ़ेंगे तो इसमें फोर नहीं आएगा, मतलब फोर नहीं कटेगा। तो इसीलिए यहाँ पे फोर का फैक्टर वन, टू और फोर है। One, two and four exact divisor of four. जैसे मान के चलिए टेन का हमको फैक्टर निकालना है तो टेन वन से कट जाएगा, टू से भी डिवाइड हो जाएगा, फाइव से भी डिवाइड हो जाएगा एंड टेन से भी डिवाइड हो जाएगा। तो यहाँ टेन का फैक्टर कौन कौन सा है, one, two, five and ten. तो कहने का मतलब ये है, देखिए कि यहाँ पे हमको देखने को मिल रहा है कि वन, वन सबका फैक्टर होता है, कोई भी नंबर हो उसका वन फैक्टर होगा ही होगा। देखिए यहाँ भी है, यहाँ भी किसी नंबर का फैक्टर निकालेंगे तो वहाँ पे वन होगा ही होगा, और वह नंबर खुद भी होगा उस नंबर का फैक्टर। देखिए यहाँ पे फोर भी, ये फोर का फैक्टर है और टेन भी यहाँ पे टेन का फैक्टर है। तो मतलब वन और वह खुद नंबर आ, उसका फैक्टर होगा। किसी भी नंबर का फैक्टर वन जरूर होगा और वह खुद नंबर, बाकी कोई दूसरा भी होगा लेकिन वन और वह खुद नंबर फैक्टर होगा। अब हम लोग मल्टीपल देखने जा रहे हैं। Multiple, a number that can be divided by another number without any remainder. देखिए कहने का मतलब ये है, a number that can be divided by another number without any remainder. Multiple of six, six का मल्टीपल कौन कौन सा है, सिक्स के टेबल में कौन कौन सा जो जो भी नंबर आएगा वह उसका मल्टीपल होगा। देखिए ये ट्वेल्व, सिक्स का टेबल पढ़ते जाएंगे, सिक्स जहां तक बहुत बड़ा भी नंबर हो जाएगा यहाँ पे मल्टीपल, लेकिन यहाँ पे नॉर्मली ट्वेल्व होगा, एटीन होगा, ट्वेंटी फोर होगा, थर्टी सिक्स होगा, फोर्टी टू होगा, इसी प्रकार से मतलब मल्टीपल का मतलब होता है, जैसे आपसे पूछे कि टू का मल्टीपल कौन कौन सा होता है तो फोर होता है, सिक्स होता है, एट होता है, टेन होता है, ट्वेंटी होता है, ट्वेल्व होता है, फोर्टीन होता है। इसी प्रकार से हम आगे बढ़ते जाते हैं। मल्टीपल का मतलब जिस नंबर के बारे में मल्टीपल पूछा जाता है उस नंबर से कौन कौन सा नंबर कट रहा है वो सारा का सारा मल्टीपल होगा उसका। यहाँ से सेवन का मल्टीपल पूछ रहा है, सेवन का मल्टीपल सेवन होगा, फोर्टीन होगा, ट्वेंटी वन होगा, एट ट्वेंटी एट होगा। मतलब सेवन के टेबल में जो जो नंबर आए जहाँ तक आगे बढ़ते जाएँगे वो सारा का सारा हाँ हमारा सेवन का मल्टीपल होगा। जैसे मान के चलिए बहुत बड़ा नंबर दिया रहे तो उसमें सेवन से डिवाइड करेंगे, अगर पूरी तरह से डिवाइड हो जाता है तो वह नंबर सेवन का मल्टीपल होगा। यहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट पॉइंट बताए जाएँगे, नोट्स बताए जाएँगे जो आप लोग अपने कॉपी में लिखेंगे, और बाकी इसको फेयर में करना है जो कुछ मैं पढ़ा रहा हूँ। और देखिए, one is factor of every number, किसी भी नंबर का फैक्टर वन होगा ही होगा। जैसे फाइव है, सिक्स है, सेवन है, मतलब मान के चलिए कोई भी नंबर है उसका फैक्टर वन होगा ही होगा, वन से कटेगा ही कटेगा। देखिए वन और फाइव, तो यहाँ पे वन आया, यहाँ पे भी वन आया, वहाँ यहाँ इस, तो ये वन फैक्टर होगा। देखिए अगला पॉइंट है, every number is a factor of itself, every number is a factor of itself. कहने का मतलब ये है कि किसी नंबर का फैक्टर निकालते हैं तो वो खुद का फैक्टर होता है। देखिए यहाँ पे टू का फैक्टर निकाले तो वन टू आया, तो इसमें टू, टू को डिवाइड करेगा। थ्री का निकाले तो वन थ्री, मतलब इस नंबर का फैक्टर वन नंबर खुद होगा ही होगा। देखिए यहाँ फोर का निकाले वन टू फोर होता है, तो यहाँ पे फोर का फैक्टर क्या है, फोर है, मतलब वह नंबर खुद होता है। आगे बढ़ते हैं हम लोग। Every factor of a number is exact divisor of that number. यहाँ पे कह रहा है कि किसी नंबर का फैक्टर निकालते हैं तो वह उस नंबर को पूरी तरह से डिवाइड करता है, एग्जैक्ट डिवाइजर होता है। देखिए यहाँ पे ट्वेल्व का, ट्वेल्व का हम फैक्टर निकाले one two three four six and two, इतने फैक्टर हैं, तो ये सारे फैक्टर इसके डिवाइजर हैं, पूरी तरह से काटेंगे। वन भी इसको पूरी तरह से काट देगा, टू भी इसको पूरी तरह से काट देगा। इसी प्रकार ये सारे नंबर इस ट्वेल्व को हम आ, पूरी तरह से डिवाइड कर देंगे। आगे हम लोग बढ़ते हैं। Every multiple of a number is equal and greater of that number. Every multiple of a number, जैसे कहने का मतलब अभी हम लोग मल्टीपल की चर्चा कर रहे थे, तो जैसे फोर का मल्टीपल ये सारे नंबर हैं, तो ये सारे जो जितने मल्टीपल होंगे वो उस नंबर के या तो बराबर होंगे या उससे बड़े होंगे, मतलब ग्रेटर होंगे, स्मॉलर नहीं होंगे। मतलब इसका फोर का मल्टीपल फोर से छोटा नहीं होगा। अगर टेन का मल्टीपल पूछे तो टेन से लेस नहीं कर, टेन से छोटा नहीं हो सकता, टेन से ज़्यादा बड़ा ही होगा या टेन के बराबर होगा। जैसे टेन का मल्टीपल कौन कौन सा है, टेन है, ट्वेंटी है, थर्टी है, तो टेन से छोटा नहीं हो रहा है, टेन के बराबर हो जा रहा है लेकिन टेन से छोटा नहीं हो रहा है। तो मतलब यहाँ पे कहने का मतलब ये है कि every multiple of a number is equal and greater. किसी भी नंबर का मल्टीपल या तो उसके बराबर होगा या उससे ग्रेटर होगा। आगे हम लोग बढ़ते हैं, आगे हम लोग एक्सरसाइज शुरू करते हैं। एक्सरसाइज शुरू करते हैं, बाकी कहीं दिक्कत होगी तो आप लोग ज़रूर पूछेंगे कमेंट में या मैसेज व्हाट्सअप पे मैसेज करके। देखिए, write all the factors of the following, इसमें बहुत सारे क्वेश्चन दिए गए हैं क्वेश्चन नंबर वन में, तो वहाँ पे मैंने एक दो क्वेश्चन, एक ही क्वेश्चन बनाया है, बाकी आप लोग बनाएंगे। Write all the factors of the following number, जैसे यहाँ पे ट्वेंटी फोर एक क्वेश्चन दिया था कि ट्वेंटी फोर का ऑल फैक्टर्स निकालना है, तो इसमें फैक्टर्स निकालने के लिए देखिए वन टू से भी कटेगा, थ्री से भी कटेगा, फोर से भी, ये सारे फैक्टर्स हैं ट्वेंटी फोर के। तो one two three four six eight twelve twelve and twenty four, यहाँ ट्वेंटी फोर होगा, अभी मैं लिख देता हूँ, and twenty four are factors of twenty four. ये इतने सारे फैक्टर्स ट्वेंटी फोर के होंगे। इसी प्रकार से बहुत सारे क्वेश्चन दिए गए हैं, उसके फैक्टर्स निकालने हैं, आप लोग निकाल लीजिएगा। क्वेश्चन नंबर दो में देखिए, write first five multiple of, देखिए राइट फर्स्ट फाइव मल्टी, इसमें भी बहुत सारे क्वेश्चन दिए गए हैं, उसमें आप लोग बनाएंगे। इसमें फर्स्ट फाइव मल्टीपल निकालना है। फर्स्ट फाइव मल्टीपल में फर्स्ट स्टार्टिंग का फाइव मल्टीपल कौन कौन सा होगा, तो five, ten, fifteen, twenty, twenty five, इस प्रकार से हम लोग निकालेंगे। इसी प्रकार से आप लोग थ्री पॉइंट वन बनाइएगा, कहीं से कोई दिक्कत नहीं होगी, बहुत इजी इजी क्वेश्चन दिया गया है, आप लोग कंसेप्ट ध्यान से पढ़ के बनाएंगे, कहीं कोई दिक्कत होगी तो आप लोग पूछिएगा। अब हम लोग कुछ अगले एक्सरसाइज में चलते हैं, अक्स-, अगले टॉपिक में, अ, पढ़ेंगे। अ, देखिए यहाँ पे एक टॉपिक है इवन नंबर। इवन नंबर सब लोग आप लोग पहले से भी पढ़ चुके हैं, आज भी बता रहा हूँ। Even number, the number which is multiple of two, वैसा नंबर जो टू से डिवाइड हो जाए वो इवन नंबर होता है। जैसे two, four, six, eight, ten, twelve, twenty, hundred, मतलब टू से मल्टीप्लाई होने वाला जो भी नंबर होगा वो इवन नंबर होगा। ऑड नंबर क्या होगा, जो टू से डिवाइड ना हो, मतलब टू का मल्टीपल ना हो, वो हमारा ऑड नंबर होगा। जैसे one, three, five, seven, nine, eleven, thirteen, ये सारे नंबर हमारा टू का मल्टीपल नहीं है, मतलब यह इवन नंबर नहीं है, ऑड नंबर है। आगे हम लोग बढ़ते हैं अगले टॉपिक। अगला पॉइंट है prime number. Prime number, the number which has only two factors is called prime number, means one and itself. वैसा नंबर जिसका केवल और केवल दो ही फैक्टर आए, कौन सा, एक वन आए और एक वन नंबर खुद आए, वो हमारा होता है प्राइम नंबर। जैसे टू, टू हमारा प्राइम नंबर है, जैसे वन और टू इसका फैक्टर है, केवल दो ही फैक्टर है। जैसे थ्री, इसमें केवल वन और थ्री से ही डिवाइड हो सकता है, बाकी किसी नंबर से डिवाइड नहीं हो सकता। इसी प्रकार फाइव, One and five, seven, one and seven, eleven, one and eleven, ये सारे के सारे हमारे प्राइम नंबर है। ये बाकी किसी दूसरे नंबर से डिवाइड नहीं हो सकते। और भी बहुत सारे प्राइम नंबर होते हैं, तो मतलब नॉर्मल मैंने इतना दिखा दिया कि ये सारे के सारे प्राइम नंबर है। प्राइम नंबर वन नंबर जो वन से कटे और खुद से कटे, बाकी किसी नंबर से डिवाइड ना हो, वो प्राइम नंबर होता है। हम लोग आगे बढ़ते हैं। एक पॉइंट है कंपोजिट नंबर। कंपोजिट नंबर का मतलब होता है the number having more than two factors. जिस नंबर का दो से अधिक फैक्टर होता है वो कंपोजिट नंबर होता है। जैसे मान के चलिए टेन दिया है तो टेन का टू होगा, वन होगा, टू होगा, फाइव होगा, टेन होगा, इसके फोर फैक्टर्स हो रहे हैं तो दो से अधिक है, मतलब जिसका दो से अधिक फैक्टर होता है वो कंपोजिट नंबर होता है। आगे हम लोग बढ़ते हैं थ्री पॉइंट टू की तरफ। देखिए, write all the sum of any two, write the sum of any two odd number. यदि दो ऑड नंबर को हम ऐड करते हैं तो क्या आता है? देखिए, एक add number odd number one ले लेते हैं, एक थ्री ले लेते हैं, दोनों को ऐड करने पर क्या आ रहा है? फोर आ रहा है, मतलब ये इवन आ रहा है। मतलब यहाँ पे दिख रहा है कि दो ऑड नंबर को ऐड किया जा रहा है तो इवन आ रहा है। आगे हम लोग देखते हैं, देखिए अगर दो इवन नंबर को ऐड करते हैं, इवन नंबर इवन नंबर को ऐड करते हैं तो क्या आता है? फोर और सिक्स इवन नंबर है, फोर भी इवन नंबर, सिक्स भी इवन नंबर, दोनों को ऐड करने पर टेन आ रहा है, मतलब ये भी इवन आ रहा है। आगे बढ़ते हैं हम लोग। अगला है हमारा पॉइंट क्वेश्चन है ट्रू एंड फॉल्स देखना है, ट्रू एंड फॉल्स देखना है। तो यहाँ देखिए, the sum of three odd numbers is even. यदि हम तीन ऑड नंबर को ऐड करते हैं तो इवन नंबर आता है, क्या यह सही है? तो देखिए मान के चलिए एक इवन नंबर ये ले लिया, वन थ्री और फाइव, तीन इवन नंबर को क्या करना था, सॉरी ऑड नंबर को क्या करना था, ऐड करना था। तो इसको ऐड करने पर हमारा बोला था कि क्वेश्चन इवन आना चाहिए, जो कि यहाँ पे हमारा इवन नहीं आ रहा है, ये हमारा फॉल्स है, ये हमारा ऑड आ रहा है। तीन ऑड नंबर को ऐड करने पर ऑड आ रहा है। हमने पिछले क्वेश्चन में देखा था दो ऑड नंबर को ऐड करने पर इवन आ रहा था, लेकिन यहाँ पे तीन इवन, तीन ऑड नंबर को ऐड करने पर हमारा यहाँ ऑड आ रहा है, इवन नहीं आ रहा है। ये क्वेश्चन बोला था कि इवन आना चाहिए, जो कि गलत है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, the sum of two odd numbers and one even number is even. कह रहा है क्वेश्चन कि दो ऑड नंबर को और एक इवन नंबर को ऐड करने पर इवन आता है। देखिए हम लोग एक ऑड नंबर ये है, दूसरा ऑड नंबर ये है, दो ऑड नंबर को ऐड करना था और एक इवन नंबर को ऐड करना था, तीनों को हमने ऐड किया तो इवन आया, जो कि ये क्वेश्चन बोला था कि इवन आएगा, तो ये सही है। देखिए यहाँ दूसरे उसी प्रकार से देखते हैं, अगर यहाँ पे देखिए यहाँ भी दो ऑड नंबर लिया, वन और सेवन, और एक इवन नंबर लिया, जो कि अंत में ऐड करने पर इवन ही आया, जो कि ये ट्रू है। इसी प्रकार से ट्रू एंड फॉल्स का आगे आप लोग बनाएंगे, कोई दिक्कत नहीं होगी। कोई दिक्कत होगी तो आप लोग किताब की मदद लीजिएगा और वहाँ से समझ में ना आए तो हमसे ज़रूर पूछिएगा। अगला क्वेश्चन है, the number thirteen and thirty one are prime numbers.
देखिए यहाँ पे the number thirteen and thirty one, ये थर्टीन भी प्राइम नंबर है, इसका भी केवल वन और थर्टीन फैक्टर है, और इसका भी केवल दो ही, सॉरी दो ही फैक्टर है, इसका भी दो फैक्टर, इसका भी दो फैक्टर, वन एंड थर्टी वन, ये प्राइम नंबर होता है। तो both this number having such digit one and three, find some pair of number up to. Question बोल रहा है कि हंड्रेड तक, हंड्रेड तक ऐसे कितने प्राइम नंबर है जिसको आ, आगे पीछे लिखने पर भी प्राइम नंबर ही होगा। जैसे ये वन थ्री था तो आगे हम थ्री वन कर दिए, ये भी प्राइम नंबर, ये भी प्राइम नंबर। उसी प्रकार से ऐसे पेयर सर्च करने हैं हंड्रेड तक जिसमें ऐसा पेयर बने। तो देखिए यहाँ पे वन एंड थ्री, जैसे देखिए हम लोग हंड्रेड तक देख रहे थे prime number, eleven prime number होता है, थर्टीन प्राइम नंबर होता है, सेवनटीन प्राइम नंबर होता है, नाइनटीन प्राइम नंबर होता है, ट्वेंटी थ्री प्राइम नंबर होता है, ट्वेंटी नाइन प्राइम, ये सारे प्राइम नंबर लिखे गए हैं आपको। तो ये इसको अगर हम आगे पीछे करेंगे तो वही नंबर होगा, जो कि इसके बारे में नहीं कहा गया था। लेकिन वह थर्टीन प्राइम नंबर है, इसको हम लोग आगे पीछे करेंगे तो थर्टी वन होगा, जो कि आपको क्वेश्चन में दिया था। सेवनटीन भी प्राइम नंबर होता है, इसको अगर आगे पीछे करेंगे तो सेवेंटी वन होगा, ये भी प्राइम नंबर। तो ये एक पेयर मिला जो कि हम आगे पीछे करने पर नंबर को चेंज, डिजिट आगे पीछे करने पर हमारा भी प्राइम नंबर ही आता है। ये नाइनटीन हुआ, अगर इसको चेंज भी करेंगे तो ये भी हमारा नाइन्टी वन प्राइम नंबर ही आ रहा है। ट्वेंटी थ्री प्राइम नंबर है, लेकिन अगर हम चेंज करते हैं तो थ्री को आगे करते हैं, दो को बाद में करते हैं, तो यहाँ हमारा थर्टी टू आ रहा है। ये प्राइम नंबर नहीं है, ये हमारा कंपोजिट नंबर है, तो ये हमारा पेयर नहीं बन रहा है। ट्वेंटी नाइन प्राइम नंबर है, लेकिन इसको आगे पीछे करने पर नाइन्टी टू बना है, जो कि प्राइम नंबर नहीं है, तो इसको हम नहीं लिखेंगे। इसी प्रकार थर्टी वन और थर्टीन ये तो पहले ही लिखा जा चुका है, आपको क्वेश्चन में दिया था। इसी प्रकार से प्राइम नंबर का पेयर खोजना था तो हमारा दो पेयर नया मिला। आप लोग क्वेश्चन इसी प्रकार से आगे बनाएंगे, कोई दिक्कत नहीं होगी। पूरा एक्सरसाइज खत्म करिएगा। Three point, three point one और थ्री पॉइंट टू आप लोग खत्म कर लेंगे। बाकी कहीं दिक्कत होगी तो जरूर पूछिएगा आप लोग। Thank you students.